हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे आप। तो आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं documents जो Admission के वक्त लगेगा, कितने documents चाहिए, प्राइवेट कॉलेज के लिए कौन-कौन सा Document लगता है और गवर्नमेंट कॉलेज के लिए कौन-कौन सा Document लगेगा और कौन सा Document सबसे इंपॉर्टेंट है और Document के साथ क्या-क्या लेकर जाना होगा, सबकी बात करेंगे। हेलो, मैं हूं Vikas Kumar Singh, student of third year BAMS, मतलब bachelor of Ayurveda medicine and surgery. और एक बात, कॉलेज में Admission से पहले आप ये ज़रूर पता करें कि वहाँ BAMS कौन सी लैंग्वेज में पढ़ाया जाता है। जनरली एमपी, यूपी, छत्तीसगढ़, बिहार और भी ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे इंग्लिश में नहीं पढ़ाया जाता। इवन पेपर भी इंग्लिश में नहीं आता है, या तो रीजनल लैंग्वेज में पेपर आता है या हिंदी में पेपर आता है। तो कॉलेज में Admission से पहले आप ये ज़रूर पता करें कि वहाँ पे पेपर कौन सी लैंग्वेज में आता है, ताकि आप ताकि आप बाद में ना पछताओ कि आपने पढ़ा था इंग्लिश मीडियम और बाद में पता चला कि हिंदी मीडियम में पेपर आता है और आपको हिंदी में लिखना पड़ रहा है। अगर आपके पास कोई ऑप्शन है तो ही आप Admission करवाएं, वरना आपको BAMS बहुत हार्ड लगने वाला होगा। मैं किसी हिंदी भाषी को दोष नहीं दे रहा हूँ। अगर मान लीजिए आपको हिंदी में प्रॉब्लम होता है, बोलने में कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, बट हिंदी लिखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। और मुझे बहुत सारा ऐसा एसएमएस भी आया था कि इस कॉलेज में जो है हिंदी में पेपर आता है और हिंदी लैंग्वेज में पेपर आता है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ, प्लीज़ आप एक बार पता करिए कि किस लैंग्वेज में पेपर आता है। अगर आता है तो इसमें कोई ऑप्शन है इंग्लिश का या नहीं है। और अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल है तो फिर बहुत अच्छी बात है। मुश्किल उन लोगों के लिए है जिनको हिंदी नहीं आती या हिंदी बहुत हार्ड लगता है उनको। और कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे आप जाकर पढ़ भी सकते हो क्योंकि वहाँ पे पेपर इंग्लिश में आता है। फॉर एग्जाम्पल कर्नाटका, वेस्ट बंगाल, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए। और भी बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे इंग्लिश में पेपर आता है और बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो ऑप्शन रखते हैं इंग्लिश का। तो अब शुरू करते हैं कौन कौन सी documents चाहिए आपको Admission के वक्त। तो सबसे पहले चाहिए आपको क्लास टेंथ का एडमिट कार्ड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लास टेंथ का एडमिट कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास मार्क मार्क कार्ड है या मार्कशीट जिसको बोलते हैं, तो ये दोनों है, मतलब एडमिट कार्ड प्लस मार्कशीट। तो मार्कशीट भी रख लीजिएगा, वैसे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है टेंथ क्लास का मार्कशीट, बट फिर भी रख लीजिएगा। क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी से पीसीबी कैलकुलेट किया जाएगा आपका। तो क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट हंड्रेड परसेंट इम्पॉर्टेंट है और ये हमेशा मांगा जाता है और ये ओरिजिनल ही रखिएगा आप अपने पास। वैसे एडमिट कार्ड का उतना कुछ ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप एडमिट कार्ड रखना चाहें तो रख सकते हैं क्लास ट्वेल्थ का। अब जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट जो आपने last class twelfth twelfth pass out कर जाओ, जब आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट कर जाओगे तब आपको एक ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट दिया जाता है। तो वो ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट आप लेकर जाओगे, वहाँ Admission के वक्त आपको मांगा जाएगा। तो चौथा Document है माइग्रेशन सर्टिफिकेट। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट उन लोगों के लिए चाहिए जो आउट ऑफ स्टेट Admission करवा रहे हैं। अगर आप अपने स्टेट में भी करवा रहे हैं तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट रख लीजिएगा, बाई चांस मांग दे। वैसे कोई अपने स्टेट में Admission करवाता है तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट का उतना जरूरत नहीं पड़ता। और दूसरी बात यह है कि आप अपना डोमिसाइल प्रूफ जो है वो हमेशा लेके रहिए। तो आप, आपको जो है डोमिसाइल आपको दिखाना पड़ेगा, अगर अपने स्टेट के हैं तो उसमें डोमिसाइल आपको दिखाना पड़ेगा कि तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है वो इशू होता है बीडीओ से या एसडीओ से, बीडीओ ऑफिस से या एसडीओ ऑफिस से। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए। नेक्स्ट Document की बात करते हैं, वो है physical fitness. Physical fitness certificate मुझसे भी मांगा गया था फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट, तो उन लोगों ने ही मुझे फॉर्म दिया था फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का कि जाओ करवा लो। तो वो डॉक्टर ने पूरा पूरा का पूरा फिजिकल फिटनेस तो भर दिया, तो जाओ बाद में आँख का भी चेकअप करा लो। तो मैंने आँख का भी चेकअप कराने गया, तो कराने गया तो वो डॉक्टर अलग से फीस मांगा, तो मैंने करीब करीब फिजिकल फिटनेस में छः सौ रुपये खर्चा कर दिए। उसके बाद अभी थर्ड ईयर में मैं हूँ, फर्स्ट ईयर से लेकर थर्ड ईयर में आ गया, लेकिन अभी तक फिजिकल फिटनेस का इन्होंने जो फॉर्म दिया था वो मांगा नहीं। तो मतलब छः सौ रुपया तो ऐसे ही चला गया ना, मतलब मांग लेते, खैर क्या ही बोले। अब बात करते हैं नेक्स्ट सर्टिफिकेट की, वो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट। आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कैरेक्टर सर्टिफिकेट से ही डिसाइड होगा कहीं आपने कोई कांड तो नहीं करके रखा है। हाँ, कहीं आपने बहुत बड़ा कांड तो नहीं किया हुआ है जिसमें आपको कैरेक्टर के ऊपर कोई आँच ना आ जाए, इसीलिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट इज मस्ट. तो इस कैरेक्टर सर्टिफिकेट में वहाँ पे आपको गुड लिखा रहेगा, तो आपको पता ही होगा कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट कैसा होता है। वैसे जनरली सबको मिल जाता है। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट एक स्कूल से मिलता है जो कि छः महीने का वैलिड होता है, और दूसरा जो होता है वो आपको बीडीओ ऑफिस से ही मिल जाएगा कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जिसमें आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट में पुलिस स्टेशन वहाँ आपको जाके वेरीफाई करवाना पड़ता है। हाँ, लेकिन अगर आपने कोई कांड वांड किया हुआ है तो पैसे देकर आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। दुनिया में पैसों का ही तो खेल है, पैसे हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता है। खैर मुझे भी तो बहुत सारे पैसे चाहिए, बट क्या करें, गरीब हूँ। ज्वाइन बटन दबाओ यार, इस गरीब को कुछ कमाई भी हो जाएगी। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट सर्टिफिकेट की। आधार कार्ड आप जरूर रखिएगा, अपने पेरेंट्स का भी रखिएगा, और साथ में ही छः कॉपी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। तो जब भी आप फोटोग्राफ निकालें, मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ, आप जो है 24 या 30 फोटोग्राफ निकाल लीजिए, क्योंकि बार-बार फोटोग्राफ निकालना उतना अच्छा नहीं लगता। मैं भी यही करता हूँ, जब भी कभी फोटोग्राफ निकालना होता है तो 25-30 या 25-30 फोटोग्राफ निकाल लेता हूँ, और साथ में अगर कभी जेरोक्स भी करवाना हो तो एक ही बार जेरोक्स करवा लेता हूँ बहुत सारा, मतलब एक Document का 10 कॉपी 15 कॉपी बनवा के रख लेता हूँ अपने पास, कभी भी जरूरत पड़ सकता है तो निकाल कर दे दूंगा, तो बार बार कौन देगा जेरोक्स के लिए। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्या लेकर जाना होगा, वो है पैन कार्ड। आप अपने पास पैन कार्ड जरूर रख लीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो आपके पेरेंट्स होंगे, उनका पैन कार्ड भी इस्तेमाल हो सकता है। तो पैन कार्ड एक ही चाहिए, अगर मांगता है तो। तो मेरे में पैन कार्ड का जरूरत पड़ा नहीं था, तो पैन कार्ड आप जरूर रख लीजिएगा। तो ये सब जो है प्राइवेट में लगेगा।
और गवर्नमेंट के लिए दो एक्स्ट्रा Document ज़रूर लगेगा। वो एक है कास्ट सर्टिफिकेट। जी हाँ, कास्ट सर्टिफिकेट इज़ मस्ट. अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है, बट अगर ओबीसी, एसटी, एससी है तो आपको ज़रूरत पड़ेगा। और एक बात, ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी है उसका ये भी एक सर्टिफिकेट आता होता है, तो उसका भी सर्टिफिकेट जो है आप अपने पास रख लीजिएगा। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है NEET admit card. NEET admit card आपको रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उसी में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, उसी में आपका रोल नंबर, ये दोनों रहता है। तो अगर आपके पास नहीं है तो डाउनलोड करिए जल्दी से। उम्मीद करता हूँ कि आपके पास ये डाउनलोडेड ऑलरेडी होगा, कहीं ना कहीं आप ज़रूर देखिए और उसको जो है 9-10 बार प्रिंट आउट करवा लीजिए, आपको ज़िंदगी भर काम लग सकता है, लग सकता है। और नेक्स्ट मैं बहुत जल्दी कोलकाता जाने वाला हूँ, वहाँ पे मैं आपको व्लॉग बनाकर दिखाने वाला हूँ बहुत सारा। तो आयुर्वेद से सारे चीज़ चीज़ों से रिलेटेड। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और देखते रहिए द Ayurveda vlog.